कॉल करके बोले कि भाईया जो आपने सीके दिखाए है वो सीके मेरे पास है हमको सीके बेचना है पुराने सीके बेचने के चकड में मेरे साथ साथ हजार रुपया का फरोड हो गया फिर जो है बोला यह सिक्के का तुमको जो है पचीस लाख और पे मिल जाएंगे तुम बहुत किमती सिक्के है यह हम बिहार से मोहित कुमार बोल रहे हैं पुराने सिक्के बेचने के चकर में मेरे साथ साथ हजार रुपय का फरोड हो गया हम आपको बता दे कि हम यूटूब फैल वीडियो देख रहे थे जिसमें पुराने सिक्के बीछने और खरीद्य के बारे में जो हैं वीडियो दिखाये जा रहा था उस्में में तो फिर हमने कमेंड बक्स में नंबर देखा और नंबर देखने के बाद भाइया हम कॉल किये उसको कॉल करके बोले कि भाइया जो आपने सीके दिखाये वैसी के मेरे पास है हमको सीके बेचना है तो बोला कि आप काम किसे हरे याँ वार्टशे कीजिए अगर आपके पास म opini नुचक्ट है तो अदिये धीया कर तो मूल के आपके बाध या तो उसके पाद पांच मिने बाद उसका कौल आता मेरे है कि बोले कि पुले कितने है तुम्हारे पास मैं बोला दो ही फिर थिक्षचे का तो historically 2500 वन को मिल जाएंगे तो बहुत किमती सी टेंजे यह इतने पुराने सी के तो fingerprints अपको कि देखो वह तुम को हम 20 क्रोड रपे देंगे कहीजु सूरा तो फिर कहां तो मैं बंगाल कास सूरा आपको कैसे payer है तुमने आदमी जाएगा मैं जाएगा और तुम को तो वाहां जाके ले पैस के तुम को पैसे देकर चला आएगा是b को हम लगश्र में नम्हा तो हम बोले कि ठीक है । तो बोला काम करो तुम अपना और अधार नमबर और अधार नमबर और तुम्हारा जो है और पासबों इस सब जो है हमको भेज़ दो फोटोगिज कि फिर जो हमने उसको भेज दिया ड देजने के बाद का हुआ कि हम दुबारा उसको कॉल काई जार किया पाच मिन बाद और खुद कॉल किया और बोला कि कांद कीजी आप आप कार सब पुछा गया है तो इक कागजी करवाई हमें जो है करनी है इसके लिए जो है आप हमें 20,000 रुपे डाल दीजिए तो मैं बोला कि सरा कांद कीजी आप जो हमें दे रहे हो 5,000 तो उसी में से जो है आप भी से इर पर काट लिजिए तो वह बोला कि ठीक है देखते हैं फिर जो है कॉल काट दिया और उसके बाद फिर कॉल कर रहा है दो मीन बाद और बोला कि देखिए यह ऐसा नहीं हो सकता है हमारे कंपनी के नियम के खिलाफ है आपको जो है बिस्सर देने होंगे क्योंकि कुछ कागजी करवाई होते हैं वो करने के बाद ही जो है हम आपको यह सीक्के जो है आप से हम खरीद सकते और आपको हम पैसे आपको जो है एकाउंट में टास्पर कर सकते हैं भी सब्सक्राइब पहले आप दो तभी आपको पांच लाख रुपे जाएंगे अपने फोन पर प्रेस्टेटमेंट तो दिखाने उसको भेजने के बाद जो है ओबला ठीक आपके एकाउंट में चले आएंगे पांच लाख रुपे चले जाएंगे फिर पांच मिन के बाद वह फोन नहीं कि आपको पैसे चले आएंगे पिर आधा घंडा अपको जाये और प्रेश क्या बात कर रहे हो इतने पैसे की बात कर है अप पहले बोले वह वह ब्यों बीस यह बिखी है अगर आप नहीं भेजते हो तो फिर आपको अभी सबीन आपको जो है जो है चले जाएंगगे आप सोचब आपको पांच लाख रुपर को दिवास में मिल रहा है और सीक जो है मेरा आदमी जा कि आपको वहां पर इतनी बड़ी रखम आपको 25 लाक रुपने आपका इस और यार यह देने में आप संकोच कर रहे हो फिर मेरे मौन मेरे क्या करूं किसी समय सलाह भी नहीं लिए आपने घर परिवार से फिर जो है हम बोले यार चलो पांच लखत वाही रहा है जो है मेरे पास भाईया पुरानी जो है एक गाड़ी था उसको हम जो है अब इस अरव में बेज़ दी और 20,000 रपया एक अपने दोस्त जो है करजा लेकर पहिंचा लेकर मतलब हम उसको यह पैसा हम टास्पर कर दी और उसके बाद जो है फिर आदा घंटा में जो है उसका कोल आता है मेरे पास इतना भेजने के बाद मैं बला क्या वसर आपने बोला हम पैसा टास्पर कर दी है और आपका पैसा जोमने 9 मात Engineering प्योणी का बोल रहा है कि आपको जो है सेलटेक्स फारं बनावाना पढ़ेगा भर्वाना पढ़ेगा in हुआ जी एस्टी फार जी एस्टी बिल के लिए और सेल टेक्स का जो एक फारम भड़ता है उसके लिए जो है हमने डाल निजे मेरे पास मैं कोशिस की आपने दोस्तों यारो सब्सक्राय करे मैं और और उसको दे और भी सॉ पेर जब दुबारा मांगा सान तो अदर हमसे नहीं हो पाया नहीं जुगार कर पूंधाया मैं मैं कि भरता हुं रेकिन नहीं हो पाया फिर मैं उसको कॉल करके बोला रिक्वेस्ट किया कि सब्सक्राइब कि आप कॉल तो फिलीज हमें पैसा वापस कर दीजिए या फिर आप उसी में से काट कर जो है कि हमें वह पांचे लाख में बोल रहे हैं आप जो है पांचे लाख में आईए दोनों सिका दे देंगे हम उसके आगे इतना रोय गिरिगरा है भाईया हम आपको कहा बताए मेरा पापा को कवर चल गया है कि वह बाई की बेज़ दिया है वहां घर से भी गुसा आएगा किसी क नहीं बिकता है सब जूठी बात है भाईया हम फस गए भाईया आप सब से निवेदन करते हैं कि आप सब प्लीच कभी ऐसे बहकावे में ना पड़े ऐसे फ्रोड के चक्र में ना पड़े भाईया हम तो गरीब आदमी उतना कैप सिटी नहीं था मेरा साथ हजर रिप्या मे प्लीच में फस गए आप सब भाई जनी वेदन हैं कि ऐसे फ्रोड कॉल में ना पड़ें